Python की फाइल को APK के अंदर कैसे कन्वर्ट करेंगे और हम एक ऐप कैसे बिल्ड कर सकते हैं Python की हेल्प से, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के जरिए हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो ये जितने भी आपके दिमाग में डाउट चल रहे हैं या कंफ्यूजन चल रही है कि क्या Python की हेल्प से भी ऐप को बिल्ड किया जा सकता है, तो आज के इस वीडियो के जरिए आपको उसका जवाब मिलने वाला है। मैं गौरव प्रजापत आप सभी का स्वागत करता हूं WsCube Tech में, जहां पे आज हम सीखने वाले हैं कि Python की फाइल को APK की फाइल के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं या Python के अंदर किस चीज के जरिए हम एक Android ऐप बना सकते हैं या iOS ऐप बना सकते हैं। इन सभी चीजों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। देखिए, मैं बात करना चाहूंगा सबसे पहले कि Python के अंदर Kivy नाम का एक फ्रेमवर्क होता है। ये आपके पास क्या करता है, एक ऐप डेवलपमेंट के लिए काम आता है। अब इस Kivy फ्रेमवर्क के अंदर आपके पास बहुत सारे फंक्शन होते हैं जिससे एक आप बहुत ही अच्छा ऐप डेवलपमेंट कर सकते हैं। देखिए, Kivy से जो ऐप आप डेवलप करते हैं वो ऐप आपके पास विंडो के अंदर भी रन होता है, iOS के अंदर भी रन होता है, Android के अंदर भी रन कर सकते हैं और Linux के अंदर भी आप इसे रन कर सकते हैं। तो बेसिकली Kivy जो फ्रेमवर्क है, इससे द्वारा जो बिल्ड किया हुआ जो ऐप है वो आप कहीं पे भी इसे रन कर पाएंगे। लेकिन जब भी आप इसे ऐप के अंदर कन्वर्ट करने जा रहे हैं तब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि आप किसके लिए आप ऐप डेवलपमेंट कर रहे हैं, कि आप Android के लिए कर रहे हैं या फिर iOS के लिए कर रहे हैं या फिर Windows या Linux के लिए कर रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए, मैं बात करूं आपके पास कि यदि आप एक ऐप बिल्ड कर रहे हैं और ऐप बिल्ड कर रहे हैं, जैसे कि Android के लिए आप ऐप बिल्ड कर रहे हैं या iOS के लिए ऐप बिल्ड कर रहे हैं, तो Android के लिए आपको जावा आनी बहुत ज़्यादा जरूरी है और यदि इन दोनों के लिए कंबाइंड ऐप डेवलप कर रहे हैं तो फ्लटर आपको आना बहुत जरूरी है। लेकिन Python के अंदर केवल और केवल आपको Kivy फ्रेमवर्क आपको आना जरूरी है, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, ये सारे जो आपके पास सिस्टम्स हैं, इन सिस्टम्स के लिए आप क्या कर सकते हैं, एक ऐप डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Android ऐप आप कैसे बना सकते हैं और एक छोटा सा ऐप भी बिल्ड करके देखेंगे कि किस तरह से हम यहाँ पर एक छोटा सा ऐप बिल्ड कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें देखने वाले हैं। तो देखिए, ऐप बिल्ड करने से के लिए हम क्या कर रहे हैं, कोडिंग सेक्शन में चलते हैं, जहां पे हम क्या करेंगे, एक Python की फाइल बनाएंगे। तो देखिए, ये मेरी एक Python की फाइल है। अब देखिए, जब भी आप Kivy फ्रेमवर्क के जरिए आप क्या कर रहे हैं, एक ऐप बिल्ड करते हैं, तब आपकी जो फाइल का नाम है वो main dot py होना चाहिए। मतलब Python की फाइल का नाम main dot py होना चाहिए, ये जरूरी है। तो ये हमारी फाइल आ चुकी है और मैं इसको लेके आ चुका हूँ सबलाइन टेक्स्ट एडिटर के अंदर, जहां पे हम क्या करेंगे, इसका कोड करेंगे और इसको देखेंगे कि किस तरह से हम यहाँ पर ऐप बना सकते हैं। अब देखिए, जब भी आप Kivy का यूज कर रहे हैं तो इससे पहले आप क्या करें, कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर जाके पिप इंस्टॉल Kivy कर लें।
इससे क्या होगा कि आपके पास जो Kivy फ्रेमवर्क है वो आपके सिस्टम के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा, देन आप उसे वर्क कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं फ्रॉम करूंगा, देखिए Kivymd को आप इंस्टॉल कर सकें तो उसके बाद में हम क्या करेंगे, फ्रॉम से क्या करेंगे, Kivymd को इंपोर्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर Kivy M D dot A P K, ये जो हमारा Kivymd है उसमें से APK जो क्लास है उसको मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपके पास कॉल कर रहा हूँ और इसमें से इंपोर्ट कराऊंगा। क्या करा रहा हूँ, इंपोर्ट करा रहा हूँ। और इंपोर्ट किसे करा रहा हूँ, आपके पास कैपिटल एम डी ऐप यहाँ पर फंक्शन को मैं क्या कर रहा हूँ, कॉल कर रहा हूँ, जिससे हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, इसे ऐप डेवलप कर सकते हैं। नेक्स्ट एक और क्लास बनाएंगे जिसमें फ्रॉम मैं क्या करूंगा, Kivymd, ये जो हमारे Kivymd है इसमें से dot U I X, U I X मतलब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे ग्राफिक्स बनाएंगे। उसके लिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, लेबल जो हमारे पास है उसे मैं क्या करूंगा, यहाँ पर कॉल करूंगा। देन मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इंपोर्ट कर रहा हूँ और इंपोर्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो मैं एम डी, लेबल जो हमारा फंक्शन है, एम डी लेबल जो हमारा फंक्शन है उसे हम क्या कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं। तो इस तरह से हमने क्या किया, एक लेबल बनाएंगे, एक ऐप स्टार्ट करेंगे और उसके बाद लेबल बनाएंगे, ये वाला काम किया। अब देखिए उसके बाद हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, क्लास के बारे में। यहाँ पे हमें क्लास बनानी पड़ेगी। देखिए क्लास क्यों बनाते हैं, तो इसके पीछे रीजन यहाँ पर यह है कि यदि आप एक बहुत बड़ा प्रोग्राम बना रहे हैं और आप सेल्फ से इतना नहीं बना पाएंगे तो आप क्या करते हैं, एक टीम बिल्ड करते हैं और उस टीम के अंदर आपके पास क्या करते हैं, हर एक पर्सन अलग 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 आपके पास काम करता है। तो वो सारा कंबाइंड काम करने के बाद आप एक काम कर सकते हैं। तो इसलिए क्या होता है, क्लासेस से जो काम होता है वो बहुत ही आसानी से होता है। आप उसे अलग अलग सेपरेट करके एक कंबाइंड मर्ज फाइल बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लास बना रहा हूँ और इस क्लास का नाम भी देना पड़ेगा। तो क्लास का नाम दिया है मैंने मेन और मैंने ऐप दिया है। मेन ऐप हमारा क्लास का नाम है, इसका आप चाहें जैसे यूज कर सकते हैं। तो मैंने मेन अंडरस्कोर ऐप से भी आपके पास यहाँ पर नाम दे सकते हैं। अब इस मेन अंडरस्कोर ऐप क्लास के अंदर मैं क्या करूंगा, ये जो एमडी ऐप है जो मुझे ऐप क्रिएट करके देगा, मैं इसे इनहेरिट करा देता हूं। तो मैंने इसे इनहेरिट करा दिया। फिर इसके बाद एक फंक्शन बनाना है, क्योंकि जब हम क्लास को कॉल कर रहे हैं तो उसमें से फंक्शन आपके पास कॉल होगा। फंक्शन को कॉल करते हैं और फंक्शन के कॉल के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, फंक्शन का नाम दूंगा। तो मैं यहाँ पर आपके पास फंक्शन का नाम दे रहा हूँ बिल्ड फंक्शन, और बिल्ड फंक्शन मैंने यहाँ नाम दिया है। तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक आर्ग्यूमेंट पास कराना पड़ेगा, क्योंकि क्लास के अंदर जब भी हम फंक्शन बनाते हैं तो बाय डिफॉल्ट एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता है। वो बाय डिफॉल्ट ऑब्जेक्ट आपके पास क्या होता है, सेल्फ ऑब्जेक्ट होता है। अब ये मैंने फंक्शन बनाया तो फंक्शन का रिटर्न टाइप भी होना चाहिए या फिर डायरेक्टली कॉल भी होना चाहिए। तो मैं रिटर्न टाइप फंक्शन बनाऊंगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज करूंगा रिटर्न का। तो मैंने रिटर्न यूज किया। अब रिटर्न में क्या रिटर्न करना है वो भी मुझे बताना पड़ेगा। तो देखिए ये जो एम डी ए बी लेबल का जो हमने यूज किया है, एम डी ए बी लेबल जो यूज किया है, ये जो कॉल फंक्शन है ये क्या करता है कि आपको लेबल बना के देता है। लेबल मतलब एक टेक्स्ट बना के देता है, वो हमने लिखा है यहाँ पर। अब इसमें से टेक्स्ट क्या है वो मुझे बताना पड़ेगा इसको। तो मैंने टेक्स्ट लिखा और टेक्स्ट क्या लिखे, welcome to WsCube Tech. तो वेलकम टू और उसके बाद डब्ल्यू एस क्यूब, ये मैंने इसका टेक्स्ट लिख दिया। अब एक काम करते हैं, इस टेक्स्ट की पोजीशन सेट कर देते हैं, क्योंकि टेक्स्ट तो कहीं ना कहीं रैंडम चला जाएगा। तो इसके लिए मुझे इसकी टेक्स्ट की पोजीशन सेट करनी पड़ेगी। तो टेक्स्ट की पोजीशन सेट करने के लिए हेलिगन आपको देना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर आपके पास हेलीगन यहाँ पर दे रहा हूँ और हेलीगन पैरामीटर के जरिए, हेलीगन पैरामीटर के जरिए मैं इसका जो सेंटर टेक्स्ट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, सेंटर टेक्स्ट अलाइनमेंट कर दिया है। तो इस तरह से मैंने इसका क्या किया, एक ऐप बना चुका हूँ। अब उसके बाद में मैं ये जो क्लास बनाई है, इस क्लास को हमारे जो मेन प्रोग्राम है उसे सेपरेट करूंगा। तो सेपरेट करने के लिए if underscore underscore main का हम क्या करेंगे, यहाँ पे यूज करेंगे। अब उसके बाद में मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो मेन अंडरस्कोर ऐप की जो क्लास है, इस क्लास को मुझे कॉल करना पड़ेगा। इस क्लास को मैंने क्या किया, कॉल किया। कॉल करने के बाद ये जो ऐप है वो मेरे पास क्या होना चाहिए, बार बार रन होता रहना चाहिए। अब मुझे बार बार रन होना चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज करूंगा रन फंक्शन को। तो ये जो क्लास है, इस क्लास को मैं रन फंक्शन के जरिए कॉल करूंगा। नहीं तो क्या होगा, एक बार चलेगा एंड रुक जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। ऐसा नहीं चाहते हम, ये चाहते हैं कि बार बार रन होता रहना चाहिए, तो उसके लिए मैं रन का यूज करूंगा। मैं क्या कर रहा हूँ, प्रोग्राम को सेव कर रहा हूँ और एक बार चला के देखता हूँ कैसा हमारा प्रोग्राम बना है। तो हम इसके लिए आ चुके हैं कमांड प्रोम के अंदर। कमांड प्रोम के अंदर आने के बाद मेन डॉट पी वाई नाम से मैं इस फाइल को रन करता हूँ। मेरी फाइल रन हो चुकी है और देखिए ये मेरी आपके पास एक छोटा सा ऐप बन चुका है, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं, जिसके अंदर welcome to W S cube आपके पास सेंटर के अंदर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, Kivymd का यूज करते हुए आप अपना एक ऐप बिल्ड कर सकते हैं। अभी तो हमने क्या किया, केवल हमारे पास क्या है, Python फाइल है, जिसे हम यहाँ पर देख रहे हैं। अब इस Python फाइल को हम क्या करना चाहते हैं, APK की फाइल के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो इसके लिए हमारे पास तीन तरह के सिस्टम होते हैं। पहला आपके पास होता है आपके पास मैक, दूसरा आपके पास होता है यहाँ पे Linux सिस्टम, तीसरा आपके पास होता है Windows सिस्टम। देखिए मैक और आप यहाँ पे यूज कर रहे हैं Linux सिस्टम को, तो आप डायरेक्टली इसको ऐप के अंदर कन्वर्ट करने के लिए buildozer का यूज कर सकते हैं। buildozer क्या करता है कि आपकी Python फाइल को क्या करता है, APK की जो फाइल है उसके अंदर कन्वर्ट कर देता है। लेकिन यदि आप यहाँ पर क्या यूज कर रहे हैं, आप Windows को यूज कर रहे हैं और आप चाहते हैं विंडो के अंदर ही आप क्या करें, ऐप बिल्ड करें, तो उसके लिए आपको जरूरत पड़ती है गूगल कोलैब की। अब देखिए गूगल कोलैब क्या होता है, तो गूगल कोलैब आपके पास क्या करता है, एक वर्चुअल इन्वायरमेंट क्रिएट कर देता है Linux सिस्टम का, जिसके जरिए आप क्या कर सकते हैं, अपना Linux का जो भी काम हो रहा था जिसको ऐप में बिल्ड करने के लिए, वही काम आप Windows के अंदर कर सकते हैं। उसके लिए हम चलते हैं हमारे क्रोम ब्राउजर के अंदर। तो क्रोम ब्राउजर के अंदर आ चुके हैं, यहाँ पे लिखूंगा मैं गूगल कोलैब। गूगल कोलैब लिखने के बाद देखिए आपका जो फर्स्ट है उसी को करना है। अब गूगल कोलैब के अंदर हम आ चुके हैं और यहाँ पे एक न्यू नोड वर्क यहाँ पे ओपन कर देते हैं। न्यू नोड पर वर्क ओपन हो चुका है जिसे आप देख रहे हैं। अब इसके अंदर मैं इसको ओपन करूंगा तो यहाँ पे मेरे सेक्शंस वगैरह दिखाई देंगे। यदि मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे देखिए मेरी फाइल्स वगैरह दिखाई देगी, जितनी भी फाइल्स वगैरह कनेक्ट करनी है वो सारी दिखाई देगी। और ये हमारा पास कोड एडिटर हो गया जिसके अंदर हम क्या करेंगे, कोड को रन करेंगे।
अब देखिए इसके जरिए हम क्या करने वाले हैं, APK के फाइल के अंदर कन्वर्ट करने वाले हैं। तो अब देखिए इसके अंदर आपको क्या-क्या कोड लिखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये हमारे पास कुछ प्री डिफाइंड कोड होता है जिसके जरिए हम क्या कर रहे हैं, ऐप को बिल्ड करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको पिप इंस्टॉल buildozer करना है, जो कि मैं यहाँ पे आपको करके बता रहा हूँ कि इस तरह से करेंगे, pip install bulldozer and then इसको रन करना है। तो ये क्या होगा, buildozer आपके सिस्टम के अंदर इंस्टॉल होगा गूगल कोलैब के अंदर। तो ये आपके पास क्या हो गया, buildozer इंस्टॉल हो चुका है। देन उसके बाद आपको जाना है फिर वापस कोड के ऊपर। कोड के ऊपर जाने से क्या होगा, एक आपकी न्यू आपके पास यहाँ पर रो क्रिएट हो जाएगी जिसके जरिए आप काम कर सकते हैं। देन उसके बाद में आपके पास देखिए एक और आपके पास है जिसे हम बोलते हैं साइक्लोन, इसको भी आपको क्या करना है, इंस्टॉल करना है। तो मैं साइक्लोन को इंस्टॉल करूंगा यहाँ पर। ये साइक्लोन आपका इंस्टॉल हो रहा है, ये आपके नेट के ऊपर डिपेंड करेगा ये कितना फास्ट आपके पास इंस्टॉल होगा। तो इस तरह से आप देख पाएंगे कि हमारा गूगल आपके पास buildozer हो चुका है, buildozer ऐप करने करने के लिए गया है और साइक्लोन भी उसके साथ है आपके पास है। ये भी आपके पास क्या करता है, ऐप बिल्डिंग के लिए काम आता है। देन उसके बाद में आपको क्या करना है, ये जो प्री डिफाइंड कोड है ये आपको क्या करना है, इसको आपको रन करवाना है। जो आपके पास ये जो थर्ड कोड है इसे भी आपको क्या करना है, इसके साथ रन कराना है। तो मैंने इसको रन कराया, देखिए वेट करते हैं। तो ये हमारा कोड भी क्या हो चुका है, रन हो चुका है। देन उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर ये जितने भी कोड हैं ये आपके पास क्या करता है, Linux वर्चुअल इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए काम आते हैं। देन उसके बाद में आपको ये जो अगला कोड है ये भी आपको क्या करना है, रन करना है। तो ये जो मैं अगला कोड है वो यहाँ पे लिख रहा हूँ और इसे रन कर रहा हूँ। तो ये भी हमारा कोड रन हो गया है। देन उसके बाद में हमारा जो अगला कोड है ये वाला आपके पास इंस्टॉल हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर IBL आपके पास FDIV कर रहे हैं, तो इसको भी मुझे रन कराना पड़ेगा। डन, ये कोड हमारा रन हो चुका है। देन उसके बाद में देखिए हमें buildozer इनिट को यहाँ पर क्या करना है, रन कराना है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है, buildozer इनिट को रन कराते वक्त आपको पहले अपनी जो Python फाइल है उसको आपको गूगल कोलैब की फाइल के अंदर क्या करना है, इंपोर्ट कराना है buildozer इनिट से पहले। तो अब देखिए कैसे इंपोर्ट करा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपके पास क्या है, फाइल अपलोडिंग सिस्टम है जिसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपको फाइल ढूंढनी है। तो मेरी जो फाइल है वो आपके पास डेस्कटॉप पे पड़ी है। डेस्कटॉप पे हम जाएंगे, के फोल्डर के अंदर जाएंगे, तो ये देखिए मेन डॉट पी वाई के नाम से आपके पास क्या है, फाइल पड़ी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो मैं इसको क्या करूंगा, सेलेक्ट करूंगा, देन ओपन करूंगा और यहाँ पे मैं ओपन कर दूंगा। तो मेरी जो Python की फाइल है वो देखिए यहाँ पे आ चुकी है। अब देखिए यदि आप एक बहुत अच्छा ऐप बिल्ड कर रहे हैं जिसके अंदर आप यहाँ पर अलग-अलग इमेजेस का यूज कर रहे हैं, अलग-अलग चीजों का यूज कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, एक यहाँ पे फोल्डर बनाना है। यहाँ पे आप न्यू फोल्डर बना सकते हैं और न्यू फोल्डर बनाने के बाद आप क्या करें, उन सारे डेटा को, जो भी रॉ डेटा है हमारा, उन सारे डेटा को भी क्या करें, यहाँ पे अपलोड करा दें, ताकि यहाँ पर जब भी ये आपकी APK के अंदर कन्वर्ट हो तो उसके अंदर जितने भी चीजें आपकी यूज हो रही है आपके अंदर, वो सारी ऐप के अंदर चली जाए। तो इसके करने के बाद आप क्या करें, ये जो फाइल है हमारी यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है। देन मैं अब क्या करूंगा, यहाँ पे buildozer इनिट के ऊपर क्लिक करूंगा। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप इसको प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो मैं यस करूंगा।
एंड then enter करूंगा तो ये आपके पास क्या हो चुकी है, अपनी फाइल यहाँ पर बिल्ड कर चुकी है। तो इस तरह से आपके पास क्या हो गया, अपनी जो फाइल है वो यहाँ पे बन चुकी है। अब देखिए ये जैसे ही आपके पास फाइल रन हो जाएगी तो यहाँ पे buildozer स्पेसिस आपके नाम से एक फाइल बनी हुई दिखेगी। इसके ऊपर आपको डबल प्रेस करना है तो इसका जो पीछे का जो सोर्स कोड है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब देखिए सोर्स कोड के अंदर आप देखेंगे तो इसका टाइटल है, जैसे माई एप्लीकेशन क्या है इसका टाइटल है, आपके पैकेज का नाम क्या है माई ऐप है। तो इन चीजों को आप चेंजेस कर सकते हैं। इसके अंदर काफी चीजें हैं जिसे आप यहाँ पर अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अंदर आप चाहें तो आइकन को भी चेंज कर सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारे पास आइकन है, यहाँ पे आपको आइकन की जो फाइल होती है वो आपको यहाँ पे उसकी फाइल का पाथ देना है। तो ये सारी चीजें करनी है। अब देखिए क्या होता है कि आपकी जो फाइल है, आपके जो यहाँ पे ऐप बना रहे हैं, ये ऐप आपके पास चलते चलते क्रैश नहीं होना चाहिए। आप चाहते हैं ये क्रैश नहीं होना चाहिए, तो इस क्रैश को बचाने के लिए आपको इस कोड के अंदर कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। अब देखिए कोड के अंदर क्या चेंजेस करने हैं, तो देखिए ये जो आपके पास 37 नंबर लाइन जो है, 37, 38, 30 नंबर लाइन जो है, इसके अंदर आपको रिक्वायरमेंट सेक्शन दिखेगा। रिक्वायरमेंट सेक्शन के अंदर यहाँ पे आपको कुछ चेंज करना है। अब देखिए चेंज करना है, अब देखिए क्या चेंज करना है, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कोड यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। आपको पहले लिखना है डबल इक्वल टू, उसके बाद लिखना है 2.0.0। ये क्या है आपके पास Kivy का वर्जन है, वो आपको लिखना है। देन उसके बाद आपके पास देखिए मैंने आपको जैसे बताया था स्टार्टिंग में Kivy और Kivymd दोनों आपके पास क्या करते हैं, ऐप बिल्डिंग के लिए काम आते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, Kivymd भी आपको लिखना है। तो मैं यहाँ पर Kivymd लिखूंगा क्योंकि हमने Kivymd का यूज किया है यहाँ पर, तो मैं Kivymd लिखूंगा। देन उसके बाद मैं कॉमा लगाते हुए आपको पिलो लिखना है। अब हमने यहाँ पे पिलो क्यों लिखा है, तो पिलो क्या करता है कि यदि आप कोई इमेजेस का यूज करते हैं तो इमेज प्रोसेसिंग के लिए आप क्या करते हैं, यहाँ पर पिलो का यूज करते हैं। तो ये सारी चीजें लिखनी है एंड देन इसको मैं सेव करके इसको यहाँ से हटा देता हूँ। तो ये हमारे पास क्या हो चुका है, buildozer इनिट आपके पास काम कर चुका है। देन आपके पास एक और कोड लिखना है जो कि आपके पास क्या आएगा, android app करने के लिए काम आएगा। तो ये देखिए आपके पास यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, buildozer को android app के अंदर क्या कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं और इसको यहाँ पर रन कर रहे हैं। तो ये फाइनली अब आपके पास क्या कर रहा है, ऐप बिल्ड कर रहा है। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा, देन एंटर करूंगा। तो ये आपके पास टाइम लेगा कुछ, आपके पास मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपके पास यहाँ पर 15 मिनट लेगा, जिससे क्या होगा आपकी जो ऐप है वो बिल्ड हो जाएगी। ये हमारा जो ऐप है वो कंप्लीटली बिल्ड हो चुका है। इसके अंदर देखिए Android ऐप पैकेजिंग डन लिखा हुआ आ रहा है, APK, APK my app और ये सब कुछ आपके पास लिखा रहा है। और ये बोला जा रहा है कि आपका जो APK तैयार हुआ है, जैसे माई ऐप 01 आपके पास जो नेम से आपका जो APK एप्लीकेशन तैयार हुई है वो आपके पास बिन डिक्शनरी के अंदर है। तो ये देखिए ये हमारी बिन डिक्शनरी आपके पास ये रही, इसके ओपन करेंगे तो ये रहा आपका एप्लीकेशन। अब ये जो एप्लीकेशन है, ये जो आप APK फाइल बन चुकी है, ये आप किसी को भी दे सकते हैं, जिसे वो क्या करेगा अपने फोन के अंदर इंस्टॉल करेगा और यहाँ पर क्या कर सकता है, वर्क कर सकता है। तो उसको देने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है, देन डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है।
तो ये कुछ समय के बाद आपके पास क्या हो जाएगी, डाउनलोड हो जाएगी और आपका जो डाउनलोडिंग फोल्डर है वहां पे ये फाइल आपको मिल जाएगी। तो देखिए ये हमारी फाइल डाउनलोड हो चुकी है और मैं इसको देखिए डाउनलोड सेक्शन में चलता हूँ और डाउनलोड में देखिए ये जो मेरी फाइल है वो मिल चुकी है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसे मैं अपने फ़ोन के अंदर ले रहा हूँ, तो फ़ोन के अंदर ले लेते हैं। तो ये हमारी फाइल आ चुकी है। मैं इसको यहाँ से क्या कर रहा हूँ, कट कर रहा हूँ और देखिए ये हमारा सिस्टम है। इस सिस्टम के अंदर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, पेस्ट कर रहा हूँ। हमारी जो फाइल है वो हमारे सिस्टम के अंदर आ चुकी है। अब इसके बाद में हम क्या कर रहे हैं, हमारे जो फोन है इस फोन के अंदर हम क्या करेंगे, फाइल मैनेजर में जाएंगे और यहाँ पे देखिए हमारी जो फाइल है, देखिए देखिए माई ऐप जीरो वन और डॉट यहाँ से बनी हुई है, जिसका अभी लोगो जो है वो आपके पास क्या है, Kivy का लोगो है। यदि आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो आप इसे डायरेक्टली देखिए इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैंने ये एप्लीकेशन क्या कर रखी है, इंस्टॉल कर दी है, ये इंस्टॉल हो गई है। Then मैं इसको ओपन करता हूं तो देखिए ओपन हो रही है हमारी आपके पास एप्लीकेशन। एंड एप्लीकेशन ओपन होने के बाद यहाँ पे क्या लिखा आएगा, welcome to WsCube Tech आपके पास लिखा हुआ आएगा। और जबकि देख पा रहे हैं आप यहाँ पर welcome to WsCube Tech आपके पास आ चुका है। ये प्रॉपरली कंप्लीटली एक एप्लीकेशन बन चुकी है जो कि आप यहाँ देख रहे हैं। तो देखिए ये हमारी जो एप्लीकेशन है वो आ चुकी है और इस एप्लीकेशन का जो नेम है वो माई एप्लीकेशन के नाम से आपको दिखाई दे रहा है। ये माई एप्लीकेशन का नेम भी आप चेंज कर सकते हैं, इसका जो लोगो है वो भी आप चेंज कर सकते हैं, इसके अंदर कंप्लीटली चीजें आप क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं और इस तरह से आप अपना ऐप बिल्ड कर सकते हैं। सिस्टम के अंदर देखिए ये buildozer डॉट स्पेसी जो हमने यहाँ पे फाइल यूज की थी, जो सबसे पहले हमने फाइल बताई थी कि इसके अंदर आपके पास एप्लीकेशन का रॉ डेटा है। इसके अंदर देखिए ये जो टाइटल है, इस टाइटल के अंदर क्या लिखा है, माई एप्लीकेशन है, इसे चेंज करेंगे। माई ऐप का नाम भी आप चेंज कर सकते हैं। तो इसी के अंदर काफी चीजें हैं जो आप अपने ऐप को बिल्ड करते वक्त आप इसे चेंजेस चेंज कर सकते हैं। तो ये आपके पास एक कंप्लीटली एक प्रोसेस है, जिस प्रोसेस के थ्रू आपकी जो Kivy फाइल है इसको आप विंडो की फाइल के अंदर, आप चाहें तो Android के अंदर, iOS के अंदर या Linux के अंदर, जिसमें चाहें आप उसके अंदर क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा कि Python फाइल को आप APK के फाइल के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं और एक खुद का एप्लीकेशन कैसे बिल्ड कर सकते हैं। तो फिर इसी के साथ मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के अंदर, जहां पे और मजेदार टॉपिक के बारे में बात करेंगे Python से रिलेटेड। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Till then, good bye.